नमस्ते, आप सभी को स्वागत है एक नए वीडियो में। इस वीडियो में क्लास टेंथ का मैथ का exercise 1.1 के question number 3 के हल करके बताऊंगा। तो थ्री क्वेश्चन है, किसी परेड में 616 सदस्यों वाली एक सेना आर्मी की टुकड़ी को 32 सदस्यों वाले एक आर्मी बैंड के पीछे मार्च करना है। दोनों समूह को समान संख्या वाले स्तंभों में मार्च करना है। उन स्तंभों की अधिकतम संख्या क्या है जिसमें वह मार्च कर सकते हैं। तो इसमें क्या करना है, आपको स्तंभों की अधिकतम संख्या ज्ञात करना है। तो लिख लेते हैं स्तंभों का अधिकतम संख्या, स्तंभों स्तंभों की अधिकतम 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 संख्या। अधिकतम संख्या बराबर एच सी एफ किसका, 616 और 32 का। इसमें क्या करना है, स्तंभों की अधिकतम संख्या ज्ञात करना है। जो हम अगर 616 और 32 का एच सी एफ निकालते हैं तो आंसर आपको आ जाएगा, ठीक है ना। तो चलिए निकालते हैं। यहाँ भी वही प्रोसेस लिखेंगे कि ए बराबर इसमें कितना होगा, 616, बड़ी संख्या 616 है, और बी बराबर कितना होगा, बी बराबर आपको 32। तो ए बराबर बी क्यू प्लस आर. अब ए के मान 616 और बी के मान 32, और 32 से कितना में गुना कीजिएगा तो 616 आएगा या इससे कम आएगा, कमेंट करके बताइए फटाफट। तो देखिए 32 में अगर आप 19 से गुना करते हैं, कितना से, 19 से, शेषफल अठारह आठ बच जाएगा। शेषफल कितना बच जाएगा, 8, समझ गए ना। 32 में 19 से गुना करते हैं तो आपको 608 आएगा, यानी शेषफल कितना बच जाएगा, 8 बच जाएगा, याद रखिएगा, ठीक है। अब क्या करना है, इस 32 को क्या करना है, भाज्य बनाना है। तो 32 और जो शेषफल था 8, इसको भाजक बनाना है। तो 8, 8 चौक 32, यानी 4 से जब गुना कीजिएगा तो कितना आ जाएगा, 0। तो यहाँ 0 आ गया। तो जब तक 0 ना आएगा तब तक बनाते रहेगा। तो यहाँ लास्ट में किससे कटा है, 8 से। तो यहाँ हो गया आपको, पहले तो एच सी एफ कितना है, H C F, H C F हुआ किसका, 616 और 32 का कितना आया, 8। तो यही हो गया स्तंभों की अधिकतम संख्या। तो लिख देंगे अतः स्तंभों की, स्तंभों की अधिकतम संख्या, अधिकतम संख्या कितना है, एचसीएफ कितना आया है, आठ, तो आठ है। यही क्या हो गया, इसका आंसर हो गया। तो इसी तरह से आप आसानी से बना सकते हैं। मुझे उम्मीद है कि यह आपको ज़रूर समझ में आया होगा।